हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। और एक बार फिर से आपके अपने channel blog with shashikala pandey में स्वागत है। और जैसा कि आप देख रहे हैं इस समय प्रिया और रोहन के बारे में सभी लोग देखते हैं, हम भी देखते हैं, लेकिन देख करके कहीं ना कहीं मन को बहुत ठेस भी पहुंच रही है कि पहले तो लगता था कि शायद मिले हुए हैं लोग, लेकिन फिर भी अब तो ये लग रहा है कि हालांकि प्रिया ने विश्वासघात किया रोहन के साथ, इस तरह से झूठ नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि कोई भी रिश्ता विश्वास पर टिका होता है। जब उसमें हम झूठ फरेब को लाते हैं तो कहीं ना कहीं विश्वास ख़त्म होता है, और जब विश्वास ख़त्म होता है, किसी के साथ विश्वासघात होता है, तो वह आसानी से कभी दूसरे के ऊपर विश्वास नहीं करता है। और ख़ास करके पति पत्नी के रिश्ते में तो अविश्वास का होना बहुत ही ख़राब माना जाता है, ऐसा नहीं होना चाहिए। लेकिन जो गलती अब प्रिया से हो चुकी है, रोहन को माफ़ कर देना चाहिए उसको, क्योंकि इतना बीमार भी चल रही है, रो रही है, बार बार अपनी गलतियों का पश्चाताप कर रही है। हालांकि उस उसकी गलती माफ़ी योग्य तो नहीं है, लेकिन फिर भी यदि रिश्ता बनाना है, परिवार को देखना है, तो कुछ गलतियों को इग्नोर करना ही पड़ता है, चाहे जैसे भी करें। तो रोहन को भी उसको माफ़ कर देना चाहिए और अपना लेना चाहिए अपने बच्चे के साथ, ताकि तीनों लोग हंसी खुशी से अपने घर में रहें, एक साथ मिलजुल करके रहें। हम सभी लोग तो यही चाहते हैं, ताकि उसे इतना मतलब परेशान ना होना पड़े, रोना ना पड़े। सब लोग मिलजुल करके रहेंगे तो सबको अच्छा लगेगा, देखने में भी अच्छा लगेगा और उनका परिवार ये हो जाएगा, वो भी अच्छी बात है। हालांकि लव मैरिज में ऐसा होना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, क्योंकि अधिकतर रिश्ते टूट जाते हैं लव मैरिज के इसी वजह से। अब सभी लोग नहीं ख़राब हैं, क्योंकि हर रिश्ते में खराबी और अच्छाई होती है। कुछ लोग ख़राब होते हैं तो कुछ लोग अच्छे होते हैं, लेकिन फिर भी अधिकतर लव मैरिज में यही दिक्कत आती है कि लोग क्या करते हैं कि मतलब पहले तो साथ देते हैं लेकिन बाद में छोड़ देते हैं, जिससे अनेक प्रकार की दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो प्लीज़ हमारी यही अपील है रोहन से कि अपने परिवार को अपना लें और हंसी खुशी से तीनों लोग एक साथ रहें अपने बच्चे के साथ। इतना प्यारा बच्चा है उनका, और जितना माफ़ करने वाला इंसान बड़ा माना जाता है, उतना गलती करने वाला इंसान नहीं। और आप जब वो गलती का पश्चाताप भी प्रिया कर रही है तो उसे माफ़ करके प्लीज़ अपना लो और सभी लोग जो है मिलजुल करके अच्छे से प्यार से रहो। ठीक है दोस्तों, हमारा और भी वीडियोज है, उसे भी आप अपना स्नेह और प्यार दीजिएगा, यही आपसे विनती है। Take care, bye bye.